अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, आज हम sensorial activity की सेकंड एक्सरसाइज करेंगे cylinder block. Cylinder block किस तरह से घर में हम बना सकते हैं ये मैं आपको प्रीवियस वीडियोस में सिखा चुकी हूँ। अब हम उसका थ्योरी वर्क सीखेंगे। Cylinder block activity में हम बच्चे को विजुअल सेंस के ज़रिए यानी कि देखने की सलाहियत के ज़रिए हम बच्चे को डायमेंशंस यानी कि सिमतों के बारे में सिखाते हैं। Cylinder block में हम मटेरियल यूज़ करते हैं cylinder block, जो कि चार ब्लॉक्स होते हैं और हर एक ब्लॉक में टेन सिलेंडर्स होते हैं और उनकी नोब्स होती हैं और जितनी भी नोब्स होती हैं उनका साइज़ हम पेंसिल के जो चौड़ाई होती है उसके हिसाब से रखते हैं ताकि बच्चे की पेंसिल ग्रिपिंग अच्छी हो सके। चार cylinder blocks होते हैं और हर एक में टेन जो सिलेंडर्स होते हैं वो डिफरेंट साइज़ के डायमेंशंस के होते हैं। तो इस तरह हमारे पास फोर्टी ऑब्जेक्ट्स डिफरेंट साइजेस और डिफरेंट डायमेंशंस के होते हैं इस एक्टिविटी में, जो कि बच्चे को डिफरेंट डिफरेंट साइजेस और डायमेंशंस सिखाने में काम आते हैं। ब्लॉक नंबर वन में हाइट और डायामीटर दोनों इंक्रीज़ होंगे, बढ़ेंगे, तो तीनों डायमेंशंस यानी कि तीनों सिमतें जो है वो बढ़ेंगी। तो इस ब्लॉक में हम बच्चे को स्मॉल से बिग का कॉन्सेप्ट देंगे। ब्लॉक टू में डायामीटर इंक्रीज़ होगा और हाइट बिल्कुल सेम रहेगी। तो दो डायमेंशंस का डिफरेंस हम बच्चे को बताएंगे कि थिन से थिक ऑब्जेक्ट किस तरह से नज़र आता है, थिन क्या होता है और थिक क्या होता है। ब्लॉक थ्री में सारे सिलेंडर्स का डायामीटर इंक्रीज़ होगा लेकिन हाइट डिक्रीज़ होगी यानी कि कम होगी। तो इस ब्लॉक के ज़रिए हम बच्चे को टॉल से शॉर्ट का कॉन्सेप्ट क्लियर करवाते हैं और डीप और शैलो का भी कॉन्सेप्ट देते हैं। जो लंबा वाला सिलेंडर होता है उसको हम जब सिलेंडर के cylinder block के सॉकेट में डालते हैं तो वो अंदर तक जाता है। हमने बच्चे को ये समझाना है। और जो सबसे आखिरी, जो सबसे चौड़ा और बिल्कुल पतला होता है हाइट के हिसाब से, उसको हम जब रखते हैं सॉकेट में cylinder block के, तो वो ऊपर ही ऊपर उसकी जो बेस है वो नज़र आ रही होती है। तो इस तरह हम बच्चे को डीप और शैलो का भी कॉन्सेप्ट क्लियर करवाते हैं खेल ही खेल में।
Block four में सारे सिलेंडर्स का डायामीटर सेम रहेगा और हाइट बढ़ती जाएगी। इस ब्लॉक के ज़रिए हम बच्चे को शॉर्ट से टॉल का कॉन्सेप्ट देते हैं और जो डायमेंशन में डिफरेंस नज़र आ रहा होता है वो सिर्फ वन डायमेंशन डिफरेंस होता है। Cylinder block activity का डायरेक्ट एम यही होता है कि बच्चे के दिमाग में हम डायमेंशंस का जो इमेज है वो क्लियर करें कि किस तरह की सिमतें होती हैं, किस तरह से ऑब्जेक्ट बड़ा नज़र आता है, छोटा नज़र आता है और किस तरह से चौड़ा होगा, किस तरह से लंबा होगा, ये सारी चीज़ें हमें क्लियर करनी होती हैं बच्चे के दिमाग में। डॉक्टर मारिया montessori ने Cylinder block Activity के ज़रिए बच्चे को यही सिखाना था कि उसकी आई हैंड कोऑर्डिनेशन इम्प्रूव हो, उसकी पेंसिल पकड़ने की सलाहियत अच्छी हो, उसके अंदर सब्र आए, उसकी जो मस्कुलर मूवमेंट है वो इम्प्रूव हो, उसके अंदर कंट्रोल ऑफ टेम्परामेंट यानी कि उसके जो जज्बातीपन है उसको वो कंट्रोल कर सकें और उसकी राइटिंग के लिए उसको प्रिपेयर किया जा सके और उसके अंदर एक एबिलिटी पैदा हो कि बार बार एक चीज़ के लिए हमने जब तक कोशिश करनी है जब तक हम कामयाबी हासिल ना कर लें। ये एक्टिविटी हम ढाई से तीन साल के बच्चों को शुरू करवा देते हैं स्कूल्स में। If you want to learn more then like, subscribe and comment, share. Okay, keep watching Mama Montessori's.